केंद्र की सत्ता पर काबिज मोदी सरकार भ्रष्टाचार को लेकर बड़े बड़े दावे करती है, लेकिन हकीकत इससे काफी अलग है। देश की सर्वोच्च अदालत की Monitoring Report में एक बड़ा खुलासा हुआ है। दिल्ली की एमसीडी में BJP ने करोड़ों का भ्रष्टाचार किया है और इस धांधली में BJP के सफेदपोश नेता भी शामिल है। भ्रष्टाचार पर जीरो टॉलरेंस नीति की बात करने वाले पीएम मोदी क्या इस पर कोई एक्शन लेंगे? लेकिन फिलहाल Aam Aadmi Party ने जरूर मोर्चा खोल दिया है। देखते हैं ये रिपोर्ट।
दिल्ली में कब होंगे एमसीडी चुनाव, इस पर अभी पेच फंसा हुआ है, लेकिन तीनों एमसीडी के एकीकरण को लेकर दिल्ली में BJP और Aam Aadmi Party जरूर आमने सामने है। इस बार आपको लगता है कि वो दिल्ली एमसीडी चुनावों में जीत हासिल करेगी, तो वहीं पंद्रह सालों से दिल्ली की एमसीडी पर कब्जा किए हुए BJP फिर से एमसीडी में जीत का सपना सजोए बैठी है। लेकिन इस बार BJP की राह काफी मुश्किल होने वाली है, क्योंकि आप यानी Aam Aadmi Party ने चुनावों से पहले एमसीडी में बड़े भ्रष्टाचार का खुलासा किया है। भारतीय जनता पार्टी के पंद्रह साल के शासनकाल को सुप्रीम कोर्ट की मॉनिटरिंग कमेटी की रिपोर्ट ने बेनकाब कर दिया है। ये बात Aam Aadmi Party नगर निगम प्रभारी Durgesh Pathak ने कही है। Aam Aadmi Party के एमसीडी प्रभारी Durgesh Pathak ने कहा कि सुप्रीम कोर्ट की मॉनिटरिंग कमेटी की रिपोर्ट में बड़ा खुलासा हुआ, जिसके मुताबिक BJP शासित नगर निगम सिर्फ पांच फीसदी जुर्माने की वसूली कर पाती है। इसकी बड़ी वजह BJP पार्षदों का भ्रष्ट होना है। उन्होंने कहा कि भाजपा चौदह हजार संपत्तियों में से तेईस सौ संपत्तियों से जुर्माना वसूलती है, जिसके कारण एमसीडी सोलह हजार करोड़ रुपए के नुकसान में चल रही है। साउथ एमसीडी में आठ हजार चार सौ छियासी प्रॉपर्टी हैं, जिसके लिए बारह सौ करोड़ की वसूली बनती है, लेकिन एमसीडी सिर्फ सत्तर करोड़ रुपए इकट्ठा करती है। भाजपा शासित एमसीडी सिर्फ संपत्ति पर लगभग छह हजार करोड़ जुर्माना वसूल सकती है, लेकिन सारा पैसा पार्षदों और नेताओं की जेब में जा रहा है। वहीं Aam Aadmi Party नगर निगम प्रभारी Durgesh Pathak ने कहा कि पंद्रह साल के BJP के कुशासन को सुप्रीम कोर्ट की मॉनिटरिंग कमेटी की रिपोर्ट ने बेनकाब कर दिया है। इस रिपोर्ट पर भाजपा जनता को जवाब दे कि उसने ये घपलेबाजी क्यों की है। इसके अलावा उन्होंने कहा कि BJP ने चोर दरवाजे से एमसीडी को एक दो साल और चलाने का तरीका ढूंढ लिया है। ये खत्म होना चाहिए और दिल्ली में जल्द चुनाव की तारीख की घोषणा की जानी चाहिए। अब BJP अपने बचाव में क्या कहती है, ये देखना होगा। db live की रिपोर्ट।